नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चैनल में वेलकम चू ओल फॉर यू दोस्तों आज हम देखेंगे सपनों में ट्रेन देखने का क्या मतलब होता है दोस्तों जैसे आप चानते हैं सब लोग जो भी रात में सोते हैं जब वो सुबा उठते हैं तो वो कोई ना कोई सपना देखके ही उठते हैं तो वैसे में ट्रेन देखना कैसा होता है सपने में सपने हमारे फ्यूचर को बताते हैं हमारा आने वाला future कैसा है यह भगवान द्वारा हमें दिये जाने वाले संकेत होते हैं प्लस हमारे unconscious mind में जब कुछ हम सोच के सोते हैं तो कभी-कभी वो चीज़े भी dreams में आ जाती हैं बट mostly आप देखेंगे कि जो आप सोते हुए नहीं सोचते हैं वो भी आपके dream में आता है तो जब ऐसा कुछ हो तो आप सोच लीजिए कि यह भगवान द्वारा दिया गया संकेत है और हमारे साथ यही future में इसके according ही होने वाला है तो दोस्तो आईए बात करते हैं यदि आप सपने में एक चलती हुई train देखते हैं कि आप उसमें बैठे हैं आप यात्रा कर रहे है इट मींज आपका जो future है बहुत अच्छा होने वाला है आपको धन प्राप्ती होने वाली है सफलता मिलने वाली है किसी काम में और आपकी यात्रा शूब होगी दोस्तों वही अगर आप खड़ी train देखते हैं कहीं खड़ी train में आप बैठी हैं तो इट मींज दोस्तों जो भी आप future में या थोड़े दिनों में आप कोई traveling का plan कर रहे हैं किसी काम से आपको कहीं बाहर जाना है by train या by air कैसे भी आपको काम से बाहर जाना है means it can cause accident or anything like serious guys अगर आप देखते हैं कि सपने में आपकी train छूट जाती है आप कोई कहीं जाना चाहते हैं आप train का पीछा कर रहे हैं और आपकी train छूट जाती है तो ऐसी situation में हो सकता है कि आपके हाथ में अस्रफलता लगे अगर आप कोई काम में हाथ दालते हैं किसी नए business को start करने जा रहे है या कोई job interview के लिए examination के लिए प्लीज थोड़ा prepare हो के जाहिए बिकास यह dream यह indicate करता है so thank you for watching my video guys and comment करके बताया आपको मेरी videos कैसी लग रही है and please hit like, share and subscribe my channel and please press the bell icon button for next notification about my video so thank you for watching